काशी बनारस वारनसी यहां के घाट इस शहर की शान है गंगा आरती देखने के लिए भक्त दूर दूर से आते हैं लेकिन आज वारनसी में गंगा का रोदर रूप देखने को मिल रहा है शहर पर बाड जैसी आफत मंडरा रही है वजह है गंगा का तीजी से भड़ता जलस्त फिलहाल गंगा का जलस्तर 66.46 मीटर तक पहुँच चुका है हर घंटे जलस्तर 4 सेंटी मीटर से बढ़ रहा है और अब तक वारनसी के 40 से ज्यादा घाट पूरी तरीके से जलमगन हो चुके हैं एक समय की बात थी जब ये घाट शुरधालूं से भरे रहते थे हर तरफ भक पूरी तरीके से पानी में डूब चुके हैं बता दे महा शम्षान मनी करनी का घाट की स्तिती तो और भी गंभीर और डरावनी है यहां शव दहब प्लाटफॉर्म पूरी तरीके से गंगा में डूब चुका है और अब शवों का अंतिम संसकार च्छत पर किया जा रहा है इस तिती से डोम राजा परिवार और शव यात्रियों को परिशानी जहेलनी पड़ रही है। घाट पर जगा की कमी की वज़से शव यात्रियों को लंबा इंतिजार करना पड़ रहा है। फिलहाल गंगा में बढ़ते जलस्तर की वज़से नाओ का संचालन पूरी तरीके से रोक दिया गया है। दश अश्वुमेद घाट पर गंगा आर्ती का स्थान चार बार बदला जा चुका है जिससे शुरधालूओं को घाटों के बीच जाने में मुश्किले आ रही है। नाविक भी इस्तिती से प्रभावित है और उनकी रोजी रोटी पर भी संकट गहराया हुआ है। पानी बढ़ जाने से रास्ते कुल बंद हो गया है। इसलिए हर रोजगार बंद हो गया है। पानी बढ़ जाने से जादे दिक्कत हो गया। स्क्रीन पर आप गंगा महल घाट की विडियो देख रहे हैं। यहां सिर्फ पानी ही पानी है। घाट पर आए लोगों के लिए बनाया गया चेंजिंग रूम पूरी तरीके से पानी में डूप चुका है। जरा सोचिए सबसे निचली सीड़ी तक लोगों का आना जाना लगा रहता था लेकिन अब यहां पानी के अलावा कुछ नजर नहीं आ रहा। आपको ये भी जानकारी दे देते हैं कि केंद्रिय जल आयोग की अनुसार गंगा का जलस्तर अब भी बढ़ सकता है। अगर यही स्तिती रही तो जलस्तर खत्रे के निशान के करीब पहुँच सकता है। जिससे शहर को और भी ज्यादा परिशानी जहेलनी पड़ेगी। वारनसी में राहत कारे लगतार जारी है लेकिन स्तिती में सुधार की कोई सपष्ट उम्मीद नहीं है। लोकल एटीन के लिए वारनसी से अभिशेक जैसवाल की रिपोर्ट